गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों एक्सरसाइज 5.1 से क्वेश्चन नंबर थर्ड ले रहे हैं। देखिए क्या कहा क्वेश्चन में। For the following A Ps write the first term and the common difference. First term को ए बोलते हैं बच्चों हम, और कॉमन डिफरेंस को डी। और आपको ए पी दिए तो फ़र्स्ट पार्ट ले रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड का। तो ये एक ए पी है आपको दी हुई। तो ए पी को जब भी आपको ए पी के क्वेश्चन करे तो एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा बच्चों, इनको आप है ना नाम दे देना। तो फ़र्स्ट टर्म को हम ए वन बोलते हैं, सेकंड को ए टू, थर्ड को ए थ्री और ए फोर एंड सो ऑन, है ना। तो first two three four terms को आप ज़रूर नाम दे देना, तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत आसानी रहेगी। तो अब इसको सॉल्व करते हैं। आपसे पूछा है फ़र्स्ट टर्म, तो फ़र्स्ट टर्म है ए वन और ए वन को हम ए बी लिखते हैं। तो ए वन का मान थ्री है, तो एक आंसर तो आ गया आपका। फ़र्स्ट टर्म कितना हो गया इसका, सो देयरफॉर फर्स्ट टर्म हो जाएगी थ्री। सो दिस इम्प्लाइज इस ए पी की जो है फ़र्स्ट टर्म जो है वो हो गई है थ्री। ये एक आंसर आ गया, first term of A P equal to three. अब सेकंड पूछा कॉमन डिफरेंस, तो कॉमन डिफरेंस आप चाहे तो इन दोनों का डिफरेंस निकाल लीजिए, इन दोनों का निकाल सकते हो, इन दोनों का निकाल सकते हो। किसी भी दो टर्म्स का कंजुकेटिव टर्म्स होना चाहिए। तो हम यहाँ पर फार्मूले के अकॉर्डिंग क्या है, ए टू माइनस ए, पीछे वाले में से प्रीवियस टर्म्स सब्ट्रैक्ट करना है, ये ए टू है तो ए वन को सब्ट्रैक्ट करना है। तो आप लिखिए A two minus A one, और ज़रूरी नहीं आप A three minus A two करेंगे तब भी वही आंसर आएगा अगर ए पी है तो। तो यहाँ से ए टू का वैल्यू है बच्चों वन, फिर माइनस ए वन जो है वो कितना है थ्री, तो वन माइनस थ्री किया आपने तो माइनस टू मिला, यानी कॉमन डिफरेंस जो आ गया, दिस इम्प्लाइज जो कॉमन डिफरेंस है वो हो गया आपका, कॉमन डिफरेंस कितना आ गया माइनस टू, और यही आपको लाना था बच्चों। तो आपका आंसर फर्स्ट का कितना आ गया, फर्स्ट टर्म थ्री हो गई और कॉमन डिफरेंस माइनस टू। बच्चों सेकंड में दिया है minus five, minus one, three और सेवन, ये ए पी दी हुई है। तो इसमें भी हम इनको नाम दे देंगे A one, A two, A three, A four. ठीक है बच्चों, तो फर्स्ट टर्म निकालना है, मतलब फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म को ए वन लिखते हैं और ए वन को हम जनरली ए बी लिखते हैं बच्चों, और ए का वैल्यू है मैंने ए वन कितना है माइनस फाइव, ये तो आंसर आ गया आपको। अब सेकेंड में है कॉमन डिफरेंस, तो कॉमन डिफरेंस को हम लिखते हैं डी बच्चों, और डी है किन्हीं भी दो कंजुकेटिव टर्म्स, या तो इन दोनों का डिफरेंस या इन दोनों का या इन दोनों को, और बाद वाले में से प्रीवियस टर्म को आपको सब्ट्रैक्ट करना है, means A two minus A one करना है। तो ए टू कितना है बच्चों यहाँ पर माइनस वन, फिर माइनस ए वन क्या है माइनस फाइव, तो इसको ब्रैकेट में लिखिएगा आप, नहीं तो आपसे गलती हो जाएगी, चाहे तो दोनों को ब्रैकेट में लिख दीजिए आप। तो यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो माइनस वन और ये माइनस का माइनस में मल्टीप्लाई हो जाएगा प्लस फाइव, तो आपको आंसर मिलेगा फोर। तो कॉमन डिफरेंस तो आ गया फोर और फर्स्ट टर्म आ गई आपकी माइनस फाइव। बच्चों थर्ड वाले पार्ट में दिया है आपको, यहाँ फ्रैक्शन के रूप में एपी दी हुई है one by three, five by three, nine by three, thirteen by three. तो सबसे पहला काम तो आप इनको नाम दे दीजिए A one, A two, A three, A four. ठीक है प्यारे बच्चों, अब आपको अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या पूछा है, फर्स्ट टर्म। तो फर्स्ट टर्म किसे कहते हैं बच्चों, ए वन को, और ए वन को हम ए लिख से डिनोट करते हैं जनरल फॉर्म का अकॉर्डिंग। तो ए वन जो है वो आपके पास आया वन बाई थ्री, बस ये हो गया फर्स्ट टर्म। तो अब कॉमन डिफरेंस, तो कॉमन डिफरेंस को आप कैसे लिखते हैं बच्चों, है ना, कॉमन डिफरेंस को हम लिखते हैं डी से। तो डी is equal to क्या रहता है, कोई भी दो कंजुकेटिव टर्म्स का डिफरेंस बच्चों, यानी या तो ये दोनों ले लीजिए या इन दोनों का डिफरेंस या इन दोनों को। तो ये फर्स्ट टू टर्म्स ले लिया तो हमने A two minus A one है ना, तो इसमें से ए टू में से ए वन माइनस करेंगे, तो माइनस किया प्यारे बच्चों, तो ए टू है फाइव बाई थ्री और ए वन है वन बाई थ्री बच्चों। तो एलसीएम लेंगे इसका तो थ्री आ रहा है, लाइक फ्रैक्शन है ना बच्चों, तो यहाँ से हो जाएगा फाइव माइनस वन, तो ये हो गया बच्चों फोर बाय थ्री। और तो यही आपका आंसर होगा बच्चों, common difference four by three हो गया और ये फर्स्ट टर्म कितनी हो गई वन बाई थ्री, ये आपका रिक्वायर्ड आंसर आ गया बच्चों। बच्चों थर्ड का फोर्थ पार्ट ले रहे हैं, आपको एपी दी हुई है, इसमें फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस निकालने का कहा है। तो इसको फर्स्ट टर्म को A one, A two, A three और ए फोर, फर्स्ट टर्म को A one, second A two, A three, A four हमने इनको नाम दे दिए बच्चों। अब आपको फर्स्ट टर्म निकालना है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो फर्स्ट टर्म को क्या लिखेंगे ए वन, तो फर्स्ट टर्म हो गई, फर्स्ट टर्म ए वन, और ए वन को ए भी लिखते हैं बच्चों, और ए का मान हो गया आपका ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ये आंसर हो गया आपका। अब कॉमन डिफरेंस निकालना था आपको, तो कॉमन कॉमन डिफरेंस क्या हो जाएगा बच्चों, ए टू माइनस बाद वाली में से पहली वाली टर्म्स कोई भी दो, चाहे तो इन दोनों का निकालो, इन दो का या इन दो, आंसर सेम आएगा आपका। तो A two minus common difference को हम डी से लिखते हैं, A two minus A one. तो प्यारे बच्चों ए टू का वैल्यू देखिए कितना है, zero point seven minus zero point six. तो इसको सॉल्व करा तो कितना मिल जाएगा बच्चों, यहाँ करेक्शन है, ये वन पॉइंट सेवन है, कितना है वन पॉइंट सेवन, तो हम इसको भी वन पॉइंट सेवन लिख देते हैं, वन पॉइंट सेवन। तो वन पॉइंट सेवन में से ज़ीरो पॉइंट सिक्स माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा वन पॉइंट वन। बस यही आंसर, यहाँ पर एक करेक्शन कर लेना आप, है ना, वन पॉइंट सेवन है तो आपका आंसर आ गया वन पॉइंट वन। तो फर्स्ट टर्म आ गई ज़ीरो पॉइंट सिक्स और कॉमन डिफरेंस आ गया वन पॉइंट वन। चाहे तो इन दोनों का भी निकाल के देख लीजिए, है ना, हम निकालते हैं किसका, A three minus A two. आपको एग्जाम में नहीं करना, लेकिन ये सिर्फ आपके नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। तो ये है टू पॉइंट एट बच्चों और माइनस वन पॉइंट सेवन। तो देखिए इसको माइनस करेंगे टू पॉइंट एट में से वन पॉइंट सेवन, तो यहाँ पर भी वन पॉइंट वन, यानी कॉमन डिफरेंस अगर ए पी है तो सेम आता है, चाहे कोई सी भी दो कंजिक्यूटिव टर्म्स लगातार दो पद लीजिए, उनका डिफरेंस हमेशा वन पॉइंट वन होगा बच्चों। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट होता है। Okay, thank you.